So hello guys, welcome back to the new video session. दोस्तों, Indian territorial army join as an officer की रिक्रूटमेंट आप सबको पता आ चुकी है। आपने अप्लाई नहीं किया है तो अभी ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म चालू है, आप अप्लाई कर सकते हैं। अभी दोस्तों इस रिक्रूटमेंट को लेकर आपके सवाल रुकने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। बहुत सारे सवाल आते हैं, हर रोज़ टेरिटोरियल आर्मी के क्वेश्चन पूछे जाते हैं कमेंट बॉक्स में। हालांकि मैंने इसको लेकर आपको डिटेल से वीडियो सेशन करवाई भी है। फर्स्ट वीडियो सेशन में मैंने आपको नोटिफिकेशन के बारे में डिटेल से बताया था। सेकंड वीडियो सेशन में मैंने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में डिटेल से बताया था। थर्ड वीडियो सेशन में मैंने एग्जाम पैटर्न, ठीक है, एग्जाम लेवल, एग्जाम के मिनिमम पासिंग मार्क्स, इन सबको लेकर चीज़ें बताई थी और सिलेक्शन प्रोसीजर को लेकर भी मैंने आपको डिटेल से इन्फॉर्म किया है। अगर आप ये सभी वीडियो सेशन देखना चाहते हैं तो लिंक मैंने यहाँ पर आई बटन में दिया है, यहाँ से आप चेकआउट कर लेना। अगर ये सभी सेशन आप देख लेते हैं तो ये टेरिटोरियल आर्मी की जो रिक्रूटमेंट है इसको लेकर कोई भी सवाल आपके मन में नहीं बचेगा, ठीक है। यहाँ पर एक Telegram Channel का मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, उस पर मैंने आपको previous year old paper provide करवा रखे हैं, तो वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। आप पहले से Telegram Channel पर हैं तो आपको पता ही होगा मैंने ओल्ड पेपर वहाँ पर डाल दिए हैं और I think आप लोगों ने चेकआउट कर लिया होगा। जो नए बच्चे हैं वो ज़रूर Telegram Channel को ज्वाइन कर लें, ठीक है। खैर आप बच्चे तो क्या ही हो, क्योंकि ऑफिसर बनने वाले हो तो मतलब कैंडिडेट हो, ठीक है, आ, हम उम्र हो तो बच्चे तो मैं क्या कहूँ, लेकिन हैबिट होती है टीचर की बोलने की, तो उसके अकॉर्डिंग मैं बात कर रहा हूँ। अभी देखिए दोस्तों, टेरिटोरियल आर्मी के बारे में क्या सवाल आ रहे हैं कि सर हाइट, वेट और एज का रेशियो बता दो एक बार। हाइट, वेट और एज का रेशियो होता है जो कि आपको मेंटेन करना पड़ता है, ठीक है। ये फिजिकल स्टैंडर्ड के अंदर काउंट होता है। मेडिकल के ऊपर हम बाद में बात करेंगे डिटेल्स में कि क्या क्या चीज़ें होनी है, लेकिन अभी फिजिकल जो स्टैंडर्ड है उसके ऊपर बात करें। हालांकि मैंने आपको बताया फिजिकली और मेडिकली आपको फिट होना जरूरी है। फिजिकल में और ज़्यादा कुछ नहीं है, बस ये मेजरमेंट ही इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। चलो इसको लेकर बात कर लेते हैं। कुछ लोगों ने पूछा है कि सर मीडियम ऑफ एग्जाम क्या होगा, एग्जाम का मीडियम क्या होगा, पेपर हिंदी में आएगा या फिर इंग्लिश में आएगा। तो मैं बताना चाहूँगा ऑफिसर की रिक्रूटमेंट है, ऑफिसर का पेपर देने बैठोगे तो इंग्लिश में आएगा, ठीक है। पेपर किस में आएगा, इंग्लिश में आएगा। अब भी इस साल अगर चेंज हो जाता है तो मैं नहीं बोल सकता, लेकिन लास्ट रिक्रूटमेंट के अंदर इंग्लिश में ही पेपर आया था, हिंदी में नहीं आया था। फिर आपका पीआईबी और एसएसबी का इंटरव्यू होगा, वो भी इंग्लिश बेस्ड होगा। इंग्लिश ही आपकी कम्युनिकेशन की लैंग्वेज होगी। सेकंड लैंग्वेज हिंदी होगी, जिसमें आप ग्रुप डिस्कशन कर सकते हो, यानी एक दूसरे के साथ वार्तालाप कर सकते हो। लेकिन जितने भी कॉन्सेप्ट है एसएसबी के और पीआईबी के, वो सारे इंग्लिश में होने हैं। हालांकि पीआईबी एक बेसिक इंटरव्यू है, इसमें आपकी साइकोलॉजी को चेक किया जाएगा, आपका इंटरेस्ट चेक किया जाएगा, इसमें थोड़ी बहुत हिंदी चलेगी। लेकिन एसएसबी में आपको ध्यान रखना है कि सबको पता होना चाहिए इंग्लिश में ही होते हैं सारे कॉन्सेप्ट। बाकी ग्रुप डिस्कशन में हिंदी चलती है, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन मार्क्स तो आपको कॉन्सेप्ट के मिलेंगे, ठीक है। तो वहां पर आपको इंग्लिश में ही देना पड़ेगा। तो पेपर भी किस में होगा, इंग्लिश में होगा। हालांकि पेपर ईजी होता है, डिफिकल्टी लेवल पेपर का एकदम जीरो होता है। डिफिकल्टी लेवल क्या होता है, ज़ीरो होता है, लेकिन पेपर आएगा इंग्लिश में। सवाल बहुत आसान होते हैं। पेपर को लेकर मैंने आपको बताया कि पेपर का लेवल कैसा है। हालांकि पेपर मैं सोल्व भी आपको करवा दूंगा, प्रीवियस ईयर जो पेपर है वो सॉल्व करवाने की भी कोशिश करूंगा, लेकिन इसके लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करना है कि सर पेपर सॉल्व करवा दो। जितने ज़्यादा कमेंट आएंगे, जितने जल्दी कमेंट आएंगे, मैं उतना जल्दी आपके लिए वीडियो लेकर आ जाऊंगा, ठीक है। अगर आप ये वीडियो काफ़ी समय बाद में देख रहे हैं तो एक बार चैनल पर विजिट कर लेना, आपको हो सकता है प्रीवियस ईयर के सॉल्व पेपर मिल जाए, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों हाइट, वेट और एज के मेजरमेंट की। यहाँ पर दो ग्रुप मैंने बनाए हैं, एक आपका एज का ग्रुप है ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव और सेकंड जो ग्रुप है वो ट्वेंटी सिक्स टू थर्टी। ये फीमेल के बारे में मैं बात कर रहा हूँ, वुमेन कैंडिडेट के बारे में बात कर रहा हूँ। इसके बाद में मेल कैंडिडेट के बारे में बात करेंगे। दो ग्रुप है और एक तरफ हाइट है सेंटीमीटर में, तो आपको यहाँ चेक करना आपकी जो हाइट है वो वेट और एज के अकॉर्डिंग, यानी एज जो है, वेट जो है वो एज और हाइट के अकॉर्डिंग होना चाहिए। मेनली क्या है, वेट पे ही फोकस किया जाता है। हाइट अगर 148 टू 151 सेंटीमीटर है तो यहाँ पर आपका अगर 25 टू, 20 टू 25 वाले एज ग्रुप में है हो तो आप 43 टू 45 आपका वेट मिनिमम होना चाहिए। ओनली फॉर फीमेल कैंडिडेट की बात कर रहा हूँ। अगर आपकी एज 26 टू 30 है तो आपका वेट थोड़ा इंक्रीज हो जाएगा, यानी 46 टू 48 होना जरूरी है। इसके बाद में अगर आपकी हाइट 152 सेंटीमीटर टू 155 सेंटीमीटर है तो आपकी जो एज है वो 20-25 के लिए 46-48 रखा गया है। 26 और 30 के बीच में अगर आपकी एज है तो 49 टू 51 है। तो इस तरह से दो एज ग्रुप है और यहाँ पर हाइट है, तो आप ये स्क्रीनशॉट ले लो ताकि आप आसानी से इसको चेक कर सको, ठीक है। तो स्क्रीनशॉट से आप चेक कर सकते हो। 10% वेरिएशन होता है तो चल जाता है, अगर 10% कोई इधर उधर होता है तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, चाहे वो एज में हो, चाहे वो हाइट में हो, चाहे वो वेट में हो। ये खाली फीमेल कैंडिडेट्स के लिए है। और बहुत सारे लोगों ने पूछा है कि आप फीमेल कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, तो मैं बताना चाहूँगा आप अप्लाई कर सकते हैं, कोई मनाही नहीं है, आपके लिए वैकेंसी ओपन है। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों मेल कैंडिडेट्स की हाइट और वेट को लेकर, ठीक है। मेल्स को थोड़ा ज़्यादा मेंटेन करना होता है। एज ग्रुप आपको डिटेल्स यहाँ शो किया हुआ है, यहाँ पर टोटल 4 एज ग्रुप है, 15 टू 17 ये आप छोड़ दो क्योंकि ये नीचे की रिक्रूटमेंट के लिए है, सोल्जर की जो पोस्ट होती है, जीडी की पोस्ट होती है उसके लिए। आप यहाँ 18 टू 22, फिर 23 टू 27, 28 टू 32 ये आप मैच करवा लेना, ठीक है। अब आप बोलोगे कि सर 42 तक एज जाएगी तो वो क्यों नहीं है, तो भाई वो आपको अपडेट बाद में मिलेगी। अभी मैं आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, बेसिक जानकारी दे रहा हूँ कि कुछ इस तरह से आपका रेशियो रहता है, क्योंकि बहुत सारे लोगों की दिक्कत हो रही है कि भाई पता नहीं कितना बड़ा काम है ये हाइट वेट और एज का रेशियो वाला। तो बड़ा काम नहीं है, एकदम आसान है। आपका किसी न किसी ग्रुप में आसान से आसानी से मैच कर लेगा आपका वेट, आपकी एज, आपकी हाइट। तो यहाँ पर आप चेक करो अच्छे से, यहाँ पर ये ग्रुप देख लेना, वन टू थ्री ये एज ग्रुप है, ठीक है। इसके नीचे ये वेट दिया हुआ है और यहाँ को हाइट दी हुई है। हाइट मिनिमम 152, 158 सेंटीमीटर है। वैसे आपको बता दूं आपकी हाइट कम से कम 160 सेंटीमीटर होना ज़रूरी है। फीमेल के लिए 157 सेंटीमीटर है। वैसे बता रखा है 157 सेंटीमीटर, लेकिन 160 सेंटीमीटर हाइट है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि यहाँ पर आउट होने की पॉसिबिलिटी भी बनी रहती है। तो हाइट में थोड़ा सा आपको एक्स्ट्रा सेंटीमीटर लेकर चलना पड़ेगा। तो 157 टू 160 सेंटीमीटर आपकी इसमें हाइट है, तो उसके अकॉर्डिंग आप चेक कर लो, यानी यहाँ से आपको चेक करना है, ठीक है। हाइट वन ऑलमोस्ट 159 से 165 अगर है तो यहाँ पर आपका एज के अकॉर्डिंग वेट होना चाहिए, ठीक है। एज के अकॉर्डिंग आपका क्या होना चाहिए, वेट होना चाहिए। बाकी आप ऑफिसर बनने जा रहे हो तो मुझे ज़्यादा एक्सप्लेन करने की आवश्यकता यहाँ पर नहीं रहेगी, तो आप आसानी से खुद ही चेक कर लोगे, ठीक है। तो इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ये जो मैं डिटेल आपको बता रहा हूँ, ये जो इंडियन आर्मी में जो एसएसबी के लिए, मेडिकल के लिए या फिजिकल मेजरमेंट के लिए रखा जाता है रेशियो, उसके अकॉर्डिंग बता रहा हूँ, ठीक है। बाकी टीए स्पेशल जो आपकी रिक्रूटमेंट है उसके लिए जो मेजरमेंट जारी होगा उसके ऊपर मैं अलग से वीडियो बनाकर दे दूंगा, तो कोई इश्यू वाली बात नहीं होगी, ठीक है। अभी कोई आपका डाउट है तो आप पहले तो पीछे वाले वीडियो सेशन देखकर क्लियर कर लें, अगर फिर भी बच जाता है तो आप कमेंट कर सकते हैं, कमेंट में मैं आपको रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। Thanks for watching, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद। और जो ओल्ड पेपर है वो सोल्व करने हैं, करवाने हैं मेरे से, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए ताकि मैं अच्छे मोटिवेशन के साथ में वो पेपर सोल्व करवा दूँ।